लातेहार जिले के बालूमाथ वन क्षेत्र के लिबराही गांव में लगभग दस एकड़ की जमीन पर अफीम की खेती लहलहा रही है। बता दें कि अफीम वो जहर है जिसके सेवन से युवा पीढ़ी बर्बाद हो रही है, जिसकी खेती नहीं करने के लिए किसानों को जागरूक किया जाता है, लेकिन फिर भी इस गांव में अफीम की खेती धड़ल्ले से चल रही है। बता दें कि इस क्षेत्र में सालों से अफीम की खेती चल रही है, लेकिन संबंधित विभाग का इस ओर कोई ध्यान नहीं। तो एक बार फिर से आपको बता दें, ये पूरा मामला लातेहार का है, जहां लिबराही गांव में दस एकड़ जमीन पर धड़ल्ले से अफीम की खेती चल रही है, जबकि अफीम की खेती करना भी जो है गुनाह है, क्योंकि ये युवा पीढ़ी को जो है बर्बाद करता है, क्योंकि अफीम एक ऐसा नशा है जिससे लोग जो जो युवा पीढ़ी है वो बर्बाद हो रही है। सहरसा के सरस्वती देवी मेमोरियल में तीन दिवसीय कुश्ती प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया। दरअसल कुश्ती प्रतियोगिता तेरह मार्च से लेकर पंद्रह मार्च तक चलने वाली है, जिसमें बिहार सहित अन्य राज्यों के खिलाड़ियों ने भी भाग लिया है। वहीं इस मौके पर बिहार सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री आलोक रंजन ने कहा कि खेल को बढ़ावा देने के लिए इस तरह का कार्यक्रम किया जा रहा है।
कि आज आज के दिन खास करके हमारे भाजपा के जिला अध्यक्ष दिवाकर सिंह जी को उनके स्वर्गीय पिताजी श्री चंद्रशेखर सिंह जी एवं स्वर्गीय माताजी श्रीमती सरस्वती सरस्वती सिंह जी के इस स्मृति में जो ये राज्य स्तरीय कुश्ती का आयोजन किया गया है और हम खास करके आयोजक को।
शेखपुरा के डी एम हाई स्कूल केंद्र पर छात्रों ने जमकर हंगामा किया। इस दौरान वहां तैनात मजिस्ट्रेट और पुलिस स्थिति को संभालने के बजाय परीक्षा केंद्र के भीतर छुप गए। बताया जा रहा है कि सिपाही भर्ती परीक्षा में शामिल होने पहुंचे परीक्षार्थी को लेट होने के कारण परीक्षा केंद्र पर प्रवेश की अनुमति नहीं मिली, जिसके बाद कई परीक्षार्थियों ने हंगामा करना शुरू कर दिया। और आपको फिर से एक बार बता दें कि पूरा मामला शेखपुरा का है, जहां डी एम हाई स्कूल केंद्र पर छात्रों ने हंगामा किया है। इस दौरान वहां तैनात मजिस्ट्रेट और पुलिस स्थिति को संभालने के बजाय परीक्षा केंद्र के भीतर ही छुप गए। और बताया जा रहा है कि सिपाही भर्ती परीक्षा में शामिल होने पहुंचे परीक्षार्थी को लेट होने के कारण परीक्षा केंद्र पर प्रवेश की जो है अनुमति नहीं दी गई, जिसके बाद ही परीक्षार्थियों ने परिसर में हंगामा शुरू कर दिया।
तऽ उएह सब देखी तऽ आबै नहीं नहीं जूम कर जूम कर। आ भाई वाह देखी।
में साफ देख सकते हैं किस तरीके से छात्रों ने उत्पात मचाना शुरू कर दिया कॉलेज परिसर में ही, स्कूल परिसर में माफ कीजिएगा, किस तरीके से गेट को कूद कर वो स्कूल के अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पर मजिस्ट्रेट और पुलिस को स्थिति संभालने के लिए भेजा गया था, लेकिन स्थिति को संभालने के बजाय वो स्कूल के अंदर ही छुप गए। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ शेखपुरा से हमारे संवाददाता धर्मेंद्र जुड़ चुके हैं। धर्मेंद्र, फिलहाल वहां पर क्या कुछ हालत है, क्योंकि तस्वीरों में साफ दिख रहा है किस तरीके से छात्रों ने जो है उत्पात मचाया है और मजिस्ट्रेट और पुलिस मामले को संभालने के बजाय स्कूल में ही छुप गए। क्या कुछ और सामने निकल कर आया है धर्मेंद्र?
जी ऋतिक, देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि जो आज एग्जाम होना था पूरे जिले छह केंद्र बनाए गए थे परीक्षा के लिए। इसी दौरान जब टाइम से हो गया उसके बाद गेट बंद कर दी गई सेंटर के। उसके बाद जितने भी उपद्रवी छात्र छात्र थे पूरा गेट को भी जोड़ा तोड़ने का प्रयास किया और जब नहीं गेट टूटा तो आप देख रहे होंगे विजुअल में कि गेट के ऊपर से फान कर स्कूल में घुसने का प्रयास कर रहे हैं, परंतु
धर्मेंद्र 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 क्या अब तक स्कूल प्रशासन का कुछ कहना है इस पे? कुछ सामने निकल कर आया है स्कूल प्रशासन की ओर से इस मामले में? जी धर्मेंद्र,
कि जी, जी
क्या स्कूल प्रशासन ने कुछ बयान दिया है इस पूरे मामले पर?
स्कूल प्रशासन इसमें बोल हमारी बात हुई, उन्होंने।
जी धन्यवाद धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए। तो एक बार लगता है खराब कनेक्शन की वजह से हमारा संपर्क उनसे टूट गया है, तो एक बार फिर से हम आपको बता दें, ये पूरी तस्वीर जो है शेखपुरा की है, डी एम हाई स्कूल की है, जहां पर छात्रों ने, परीक्षार्थियों ने हंगामा किया है। ऐसा बताया जा रहा है कि स्कूल का जो गेट है परीक्षा होने के समय से पहले ही बंद कर दिया गया, जहां पर छात्रों को प्रवेश की अनुमति नहीं मिली और इसके बाद छात्रों ने स्कूल परिसर के बाहर ही हंगामा करना शुरू कर दिया। मोतिहारी के केसरिया प्रखंड स्थित कढ़ान पंचायत में जल नल योजना में गड़बड़ी का मामला सामने आया है। दरअसल पंचायत के वार्ड नंबर आठ में घटिया निर्माण के कारण पानी की टंकी ध्वस्त हो गई। बताया जा रहा है कि टंकी धाराशाही होते ही मुखिया अपनी कमी को छुपाने के लिए रात को ही टंकी बनवाने लगे। ग्रामीणों ने मुखिया रंजन कुमार सिंह के कार्यकाल पर सवाल खड़ा करते हुए उच्च स्तरीय जांच करने की मांग की है। और बिहार राज्य परिवहन निगम अगले तीन से चार महीनों में पचास नई सी एन जी बसें खरीदेगा। वहीं बीस डीजल बसों को इंजन को सी एन जी किट में बदला जाएगा। आपको बता दें कि इसको लेकर परिवहन विभाग और वन पर्यावरण विभाग के बीच सहमति बन चुकी है।